वेल्कम बैक दूस्तों स्वागत दब तभी काटकेमेस पे मेरा नम मूनिल है और दूस्तों आज के वीडियो में आपको तीन ऐसी गेम्स के बारे में बताने वाला हूं जो की बहुत ही बढ़िया गेम्स आपको काफी मजाएगा खेलने में और साथ में ये तीनों की तीनों आप ऑफलाइन भी खेल सकते हो तो अगर कभी आपका मोबाइल डाटा या वाइफाई साथ ना दे तब ये गेम्स आपको काफी पसंद आएंगी तो यह चली जल्दी से आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये कौन कौनशी गेम्स है अगर हम सुरुआत करें सबसे पहली गेम से तो जो सबसे पहली गेम है उसका नाम है स्मार्टफोन टाइकोन टू और यह मेरी पर्सनल फेवरेट गेम है ये तीनों गेम्स में से मुझे बहुत जादा अच्छी लगी और अगर आप भी एक टेक लवर हो या फिर एक स्मार् अगर दिखने हैं तो इसमें क्या होता है कि आपको एंप्लॉइस को हायर करना है अपनी ऑफिस को बड़ा करता जाना है जैसे यह कंपनी ग्रों करेंगी वैसे वैसे ओफिस को बड़े करते जाओ और इसमें आपको अलग अलग फोन बनाने होते हैं मतलब आपको सब यह भी देखना होते है कि आपके फो बनने को जो खर्चा लगा यह वह आपको बार नाश में tied को और जो बाद Janeiro हो दिखा था कि आपको फोन की पराइस वगेरा करनी होती है फिर और फोन को बनाने के टाइम पे आपको कुछ ऐसे points मिलते है जिसको exactly क्या कहते है वो तो मुझे नहीं पजा लेकिन मैं या पे उसको research points बोलता हूँ तो वो points से आप क्या कर सकते हो कि और नई जैसे फोन की size बढ़ा दी या फिर megapixel बढ़ा दी या फिर फोन में कुछ नहीं चीज़े लेकर आए तो ऐसे ही आपको हर एक चीज उसमें research करनी होती है यह research points को use करके और उसके बाद अपने phone को ऐसे अपग्रेड करते जाना है फिर next phone बनाना है उसको sell करना है अगेन उसके बाद कुछ research करके वापस नया phone बनाओ और यही पूरी cycle चलती रहती है यह game में यह game मुझे अच्छी इसलिए लगी क्योंकि यह real life से काफी ज्यादा relatable है मतलब real life में भी आसा ही होता है ब्रैंड जब phone बनाती है उसके बाद उसको marketing करती है और बाद में आपको लोगों के opinion भी इसमें game में देखने को मिलता है वैसे real life में भी आपको reviews देखने को मिलते है वैसे यह game में भी आपको review देखने को मिलेंगे और basically real life से काफी ज्यादा relatable है यह game इसलिए मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी सो अगर आप भी smartphone या tech level हो तो आपको बहुत इक बढ़िया लगी है game इसको आप जरूर से try करके देखना इसके link में description में दे रहा हूं या फिर आप सीधा play store पे जाके भी इसको download कर सकते हो और इसके अलावा जो भी ब बग मुझे देखने को मिला था और वो यह कि जब मैं कोई smartphone create करता था create smartphone के button पे click करने के बाद जब मैं phone को नाम देता था उसके बाद यह game हैंग हो जाती थी मतलब बाद में कुछ करे नहीं पाता था तो मुझे game को restart करना परता था और restart करने के बाद भी वापस सेम situation होती थ अब यह game एक दम बढ़ी अतरी के से चल रही है मेरे phone में तो में भी हो सकता है आपके phone में भी आपको कोई bug देखने को मिले और इसके पहले भी जो smartphone tycoon 1 थी वो भी उसमें थोड़ी बहुत bugs थे मेरे phone में वो भी मैंने खेली थी तो yes हो सकते है आपके phone में भी इसमें में बैठके खेल सकते हो और यहां पर जो भी सारी दो प्लेयर की गेम होती है जैसे air hockey होती है या फिर पिंग पॉंग यानि के table tennis होती है और उसके बाद में tic-tac-toe है और यहां पर सूमो की है और racing cars की है और यहां पर बहुत सारी अलग-अलग games है spinners की है फिर यहां पर snakes क बहुत सारी अलग-अलग games मिलेंगी जो कि आप अपने दोस्त के साथ बैठके साथ में खेल सकते हो जैसे भी आपको यह वीडियो में मेरे सामने दिख रहा है वह वीडियो में तो मैं खोदी दोनों तरफ से खेल रहा हूं क्योंकि अभी मेरे पास कोई है नहीं दूसरा प् यह गीम इः ज़ये आपको एफलाड ही अपने दोस्त के साथ नहीं हए तो यह वीडिया एपट के सास्त दैके साथ हो भी हो और यह एपिश्या टॉमोद के देखते हो तो आप चैनल पीने अपर zgo gamble स्प्राइब हो इसको आप जैसे चाओ आप यहा प्लेश्शों की दोस् इसके बाद अगर हम बढ़े हमारी थर्ड गेम की तरफ तो जो थर्ड गेम है उसका नाम है सैंग बॉल्स और ये भी मुझे काफी ज्यादा अच्छी लगी और विजिकली ये गेम में आपको करना क्या होता है कि आपको इसमें कुछ बॉल्स मिलेंगे वो बॉल्स को आपको इसके घंगेज़ को रचे में उसको डिक करके और नीचे लेके जाना है और उसको बहुत सारे ओपस्टेकल्स मिलेंगे सैट में आपको और कुछ एक्स्ट्रा बॉल्स भी मिलेंगे उनस अंसब को अको गलेक डिकले मिलें और लेकश चलओ Memorial से लद See उख उर बलस में सब्स करते हैं वरना आपके सारे बहुत नीचे तक पोचेंगे नहीं रास्ते में कहीं गाया हो जाएंगे तो यह काफी सिंपल ची गेम है और साथ में मुझे तो थोड़ी बहुत अदिक्टिव भी लगती है इसको मैं काफी बार खेलता हूं तो आपको भी यह पसंद आईगी अगर इसको ट्राय करना है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है या फिर प्लेस्टों पर जाके भी इसको आप डाउनलोड कर सकते हो और बस यही थी तीनों की तीनों गेम जब यहां पर हमारा वीडियो खतम होता है अब आप मुझे सब्सक्राइब कर देना इतना देखा है तो यह करके जाना और बस अब मिलता हम आप सब को मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइ होराएब कर दोहर सबस् सकते है